सर्वार आमजन के हितार्थ नर्सेज प्राथमिक उप्चार के तौर पर दवा लिखने का आधिकार दिया जाने को लेकर सौपाग्यापन सर्वार से राजस्थान में राज्य सरकार द्वारा समय समय पर आमजन के स्वास्थे को ध्यान में रखने के लिए बहुत ही महत्वपून जनकल्यानकारी युजनाय चलाए जाती है जिसमें नर्सेज की भूमिका महत्वपून होती है राजस्थान नर्सेज असोसेशन प्रदेश अध्यक्ष खुशी राम मीना के आहवान पर प्रदेश वरिष्ट उपाध्यक्ष मुकेश कुमार मेगवनशी ने उपखंड अधिकारी को मुख्यमंत्री और चिकित्सा मंत्री के नाम ग्यापन सौपा है त्वरिष्ट उपाध्यक्ष मेगवनशी ने बताया कि नर्सेज उच्छ गुनवत्ता प्रशिक्षन प्राप्थ होने के कारण ग्रामियंक शेत्रों में चिकित्सकों की अनुपस्थिती में भी काम करते हैं इसके लिए मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ अधिकारी की ओर से अनाधिकृत आदेश दिये जाते हैं जिस पर कानूनी अर्चन आने पर भी सभी अधिकारी पल्ला जार देते हैं जिससे चिकित्सकी अनुपस्थिती में भी चिकित्सा सुविधा मोहया कराते रहते हैं इसके लिए नर्सेस को दवा लिखने से संबंदित गाइडलाइन जारी करवाने का श्रम करें, यदि सरकार पूर्ण की भक्ती फामेसी का लाइसेंस या आरेमपी का सर्टिफिकेट सेवानिवरित नर्सेस को दिया जाए तो ये भी राजे सरकार का सराहनिय कदम होगा इस दोरान प्रदेश उपाध्यक्ष मुकेश कुमार, मंगल चंद सैनी, पुषपेंद्र महरा, मनोहर लाल सफीक मनसुरी, हंसराज मीना, रोहित कुमार शर्मा, उर्मिला मीना, हरिराम, मया माली, जोवराज मेगवन्शी, लादुराम नफीस खान, सहित अनेको ब्लॉक के नर्सीन ओफिसर, नर्सीन ओफिसर मौजूद थे